नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो दोस्तों हो जाइए सावधान, क्योंकि अगले 24 घंटे में पांचों उंगलियां घी में होंगी, दोनों हाथों में लड्डू होंगे। यूं कहे दोस्तों की जो आने वाले 24 घंटे हैं वह स्वर्ग से कम नहीं होंगे। दोस्तों, आपका समय अब पलटने वाला है, क्योंकि अंतरिक्ष में उपस्थित समस्त ग्रह गोचर की चाल एवं नक्षत्र की चाल आपके लिए बड़ी ही सकारात्मक घटनाएं निर्मित निर्मित कर रहे हैं। आपको एक एक बात को बड़े ही ध्यान से सुना होगा और बड़े ही ध्यान से समझना होगा, क्योंकि ऐसी वीडियो का निर्माण बार बार बिल्कुल भी नहीं होता है। दोस्तों, आप जिस समय का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे वही समय अब आ गया है। लेकिन वीडियो बिल्कुल अंत तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि वीडियो के अंत में हम आपके लिए बहुत ही चमत्कारी उपाय एवं सिद्ध मंत्र भी लेकर आए हैं। तो वहीं दोस्तों, वीडियो में कुछ विशेष सावधानियां भी हम आपको बताएंगे जो इन अगले 24 घंटे के दौरान आपको बरतनी है। दोस्तों, सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि लाइक करने का कोई पैसा नहीं लगता है। और कमेंट बॉक्स में तीन बार केवल सच्चे शिव भक्त ही तीन बार ओम नमः शिवाय अवश्य ही लिख दीजिएगा। बाबा भोलेनाथ आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। दोस्तों, आज हम आपका सच्चाई से रूबरू करवा कर रहेंगे। जी, सच्चाई को आप जानेंगे, सुनेंगे, वह बड़ी ही सटीक होगी। लेकिन आपसे बस एक ही छोटी सी हाथ जोड़कर विनती है कि इस वीडियो को एक बिल्कुल गुप्त कमरे में देखना, क्योंकि जो बात हम आपको बताएंगे वह बात कोई साधारण नहीं होगी। तो चलिए दोस्तों, हम सभी समझते हैं आपका वक्त बहुत कीमती है। आपका ज्यादा कीमती वक्त नहीं लेते हुए आगे बढ़ते हैं। 24 घंटे के महत्वपूर्ण समय अंतराल की तरफ आपको इस वक्त दोस्तों परिवार में बहुत ही मधुर व्यवहार सब लोगों के साथ बनाकर रखना है, क्योंकि जब परिवार में शांति होगी तो आपका मन भी शांत रहेगा, और जब मन शांत रहेगा तो आप अपने कार्य को भी बहुत ही सरल तरीके से अंजाम दे पाएंगे। दोस्तों, एक सलाह आपको देंगे कि अगर आप पैसों का निवेश कहीं पर कर रहे हैं तो ज्यादा लालच कर रहे हैं तो गलत रहेगा, और अगर आप अच्छी नीयत और अच्छी सोच से निवेश कर रहे हैं तो आपको बेहतरीन लाभ होगा। आपको दो नंबर के कामों से दूर रहना है, क्योंकि दो नंबर के कामों में लाभ तो होगा, लेकिन परिवार की बदनामी होगी वह अलग, और आपकी खुद की बदनामी होगी वह अलग। आप किसी से भी नजरें नहीं मिल पाएंगे। और दोस्तों, नौकरी पैसा लोगों को अपने उच्च अधिकारियों के साथ मधुर संबंध बनाकर रखने की सलाह दी जाती है। घर के जो बड़े बुजुर्ग हैं, अगर वह आपसे दो बात कहते हैं तो आपको उनकी बातों को दिल पर नहीं लगाना है, क्योंकि वह घर के बड़े हैं। अगर वह हमें कुछ कह देते हैं तो हमें बुरा नहीं मानना है।
दोस्तों, अपने माता पिता की सेहत का विशेष ध्यान रखिए, क्योंकि इस वक्त उनके सेहत में बड़ा उतार चढ़ाव नजर आ रहा है। जितना ज्यादा आप सकारात्मक रहेंगे, उतनी ही ज्यादा खुशियां आपकी जीवन में रहेगी। दोस्तों, आपकी सोच का प्रभाव आपके जीवन पर बहुत ज्यादा इस वक्त होता हुआ नजर आ रहा है। गुरुजी कहते हैं कि आपको अपने खान पान पर विशेष ध्यान रखना है, क्योंकि जैसा कहेंगे अन्न वैसा होगा। मन, अगर आप सात्विक आहार लेंगे, सुपाच्य भोजन करेंगे, तो आप कठन और आपका मन दोनों ही स्वस्थ रहेंगे। मांस, मदिरा, पान का सेवन आपको इस वक्त बिल्कुल भी नहीं करना है और दोस्तों, बुरी संगति से भी आपको दूर रहना है। विद्यार्थियों का इस वक्त पढ़ाई में बहुत ज्यादा ध्यान लगा रहेगा। विद्यार्थी वर्ग मेहनत करने के लिए आतुर हो रहे हैं। दोस्तों, लिए गुरुजी का एक छोटा सा अनमोल विचार जान लेते हैं। विचार गुरुजी कहते हैं कि जीवन में इतने व्यस्त हो जाए कि पछतावा, नफरत और डर के लिए समय ही ना बचे। याद रखें मित्रों, जीवन में खाली व्यक्ति सबसे ज्यादा दुखी रहता है। इसलिए मित्रों, आप भी अपने जीवन में ध्यान रखें, कभी भी खाली मत रहिएगा, कुछ ना कुछ करते रहिएगा। इससे मित्रों, आपके जीवन जो है वह परंपरा अनुसार चलता रहेगा, सुखी जीवन व्यतीत होगा और जितने व्यस्त आप रहेंगे उतना ही मित्रों आपके पास दुखी रहने का समय नहीं रहेगा। तो मित्रों, इस विचार को आज ही अपने जीवन में उतार लीजिएगा। गुरुजी का यह अनमोल विचार आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखेगा। तो चलिए मित्रों, बात करते हैं अगले 24 घंटे की। जिन कामों की ओर ठीक से ध्यान नहीं दिया था उनसे संबंधित समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं और सरकारी कामों में अनेक प्रकार की चुनौतियां आ सकती हैं। दस्तावेज से जुड़े कार्यों का आगे बढ़ता ही प्रभावशाली व्यक्ति को अपने काम से संबंधित नाराजगी हो सकती है। ध्यान रखिएगा उसकी की वजह से आपको चिंता महसूस हो सकती है और शरीर की गर्मी के कारण त्वचा संबंधी विकार उत्पन्न हो सकते हैं। सेहत संबंधी चिंता महसूस होने लगेगी। ना सेहत के मामले में बिल्कुल भी लापरवाही ना करें और स्वास्थ्य ठीक होने में अपेक्षा से अधिक पैसा और वक्त लग सकता है। इसलिए मित्रों, ज्यादा चिंता ना करें और काम संबंधित बातें मन के अनुसार होने के बावजूद अटक अटक कर आगे आएंगे। इस कारण चिंता हो सकती है और लव लाइफ संबंधित विचार स्पष्ट होने लगेंगे। मित्रों, ध्यान रखिएगा, एक जीत पर अटके रहने की वजह से आपके जीवन की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। चाहे जितने भी प्रयत्न करें, कुछ बातों में बदलाव आने में वक्त लग सकता है और यह सब ठीक हो जाएगा। अटके हुए कार्य करने की आवश्यकता हो सकती है। कामों को ठीक से रखने की कोशिश करते हैं, चिंता और डिप्रेशन महसूस हो सकता है।
पैसों से जुड़ी समस्याएं होगी, किसी न किसी प्रकार से आप मार्ग जरूर निकाल लेंगे, लेकिन फिलहाल चिंता बनी रह सकती है। और मित्रों, ध्यान रखिएगा कि कार्य अपेक्षा के अनुसार पूरे नहीं होंगे, लेकिन जरूरी बातों पर सबसे पहले आपको ध्यान देना होगा। आपके जीवन के जो भी महत्वपूर्ण पहलू है उन्हें पहले निपटा लें मित्रों, क्योंकि इन पहलुओं को अगर आपने समय रहते निपटा लिया तो आपके जीवन की दिक्कतें कई हद तक कम हो जाएंगी और दिन के अंत तक काम से जुड़ी बड़ी खबर आपको प्राप्त हो सकती है, जो कि आपने सबसे बड़ी खुशखबरी होगी। और मित्रों, ध्यान रखिएगा कि पार्टनर से अपेक्षा कम होने की वजह से मानसिक तकलीफ हो सकती है, पाचन संबंधी समस्या ठीक होने में समय लग सकता है। और ध्यान रखिएगा मित्रों की सकारात्मक और नकारात्मक बातों में संतुलन बनाए रखें। आ रही है उससे संबंधित काम को आगे बढ़ने के लिए आप जोर दे पाएंगे, लेकिन अटके हुए काम का असर आपके विश्वास और हौसलों पर नहीं होगा। उच्च शिक्षा के लिए प्रयत्न करने वालों को जल्दी ही खुश खबर प्राप्त होगी और विवाह संबंधित बातें अचानक से आगे बढ़ने लगी। मानसिक रूप से बेचने पर हावी हो सकते हैं। जी हां, बस आपको एक काम करना है कि ज्यादा तनाव और चिंता नहीं लेना है। हर एक बात के लिए लोगों की राय जानने की कोशिश करें और एक तरफा मित्रों नाराजगी से बचे। जब तक आपकी बेचैनी और कम नहीं होता तब तक लोगों के साथ थोड़ी दूरियां बनाए रखें, वरना मित्र इससे आपके रिश्तों पर, आपके मूड पर गहरा असर पड़ेगा और काम में नयापन लाने की आवश्यकता है, तभी आपको उत्साहित फिर से महसूस होगा। मित्रों, आप दिक्कतें कहीं हद तक दूर होगी। उसी काम को पुराने काम को करते रहे और पार्टनर से प्रेरणा और सहयोग मिल सकता है, लेकिन पार्टनर फिलहाल अपनी ही बातों में उलझे हुए नजर आएंगे। इसलिए मित्रों ध्यान रखिएगा कि पार्टनर से आपको संवाद बढ़ाने की पूरी तरह से कोशिश करनी है और रखिएगा कि पार्टनर तो फिलहाल आपकी बातों में उलझाते हुए नजर आएंगे, लेकिन सेहत की ओर ध्यान देने की आवश्यकता है। खान पान पर नियंत्रण बनाए रखें, क्योंकि खान पान तक जब तक आप अपना नियंत्रण नहीं रख पाएंगे तो मित्रों आप किसी रोग का शिकार हो सकते हैं और कठिन बातें और समस्याएं अपने आप सूरज की नजर आएगी। दिन के अंत तक खुशखबरी प्राप्त हो सकती है और परिवार के तीन व्यक्ति का साथ प्राप्त होने की वजह से आपको कई सारी बातों में राहत महसूस होगी। व्यापारियों को बड़ा मुनाफा प्राप्त हो सकता है। इस कारण आर्थिक परिस्थिति में अचानक से बड़ा बदलाव आपको दिखेगा और परिवार के साथ हो रहे झगड़े में लगेंगे और खुशहाली भरा वातावरण बना रहेगा। आपको मुंह बंद रखना है। मित्रों की आवाज को ठीक करने के लिए लिक्विड डाइट और पानी की मात्रा पर ध्यान देने की आवश्यकता है। जब तक आप इन चीजों पर ध्यान नहीं देंगे तो मित्र आपकी सेहत में कुछ समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं और काम किसी भी प्रकार से करें, लेकिन लोगों का आपके प्रति रखा हुआ बर्ताव दुखी कर सकता है। कई सारे कटु घटना है और बातों का सामना होने की वजह से जीवन के जिस सत्य का अपना कर रहे थे वह आपके सामने स्पष्ट स्वरूप से नजर आ सकता है। वह सरकारी कामों से जुड़े लोगों को सतर्कता बनाए रखने की आवश्यकता है।
मित्रों, पार्टनर को जरूरत से अधिक महत्व देने की वजह से आपका महत्व कम होता हुआ नजर आ रहा है। इसलिए मित्रों, आपको इस बातों को बहुत जल्दी समझने की आवश्यकता है कि आप किसी भी इंसान को तब तक इतना महत्व दे जितना कि वह आपको देता है। मित्रों, एक तरफा महत्व देने से आपको केवल नजरअंदाज ही मिलेगी और कोलेस्ट्रॉल की जांच कराएं। क्या आवश्यकता है? हार्ट संबंधित तकलीफ उत्पन्न होने की आशंका बन रही है। पैसों की प्रगति से आपको समाधान मिल सकता है, लेकिन यह समाधान अधिक देर तक नहीं टिकेगा जितना वक्त आप पैसे और अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। उसी हिसाब से रिलेशनशिप पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है। अपने सहकर्मी और वरिष्ठ लोगों के साथ बर्ताव सुधारने की आवश्यकता होगी। बहुत बड़ी खुशखबरी आपको प्राप्त होगी। देखिए, संभावना बहुत बन रही है कि आपके घर को अतिथि आ सकता है। हमारे भारत देश में अतिथि देवो भव के परंपरा को निभाया जाता है, यानी जो हमारे मेहमान हैं वह हमारे लिए भगवान है। कई मेहमान होते हैं जो घर को जोड़कर चले जाते हैं, लेकिन कुछ मेहमान ऐसे मुहूर्त में, ऐसे चौकड़ी में आ जाते हैं जो हमारे घर को तार तार करके चले जाते हैं और आपको भी खतरा बन रहा है, क्योंकि परिवार की मजबूत रस्सी टूटने वाली है। कोई बाहर का आकर अंदर आग लगा सकता है कि परिवार वालों के मन में संदेह भर सकता है, एक दूसरे के खिलाफ उन्हें भड़का सकता है। कोशिश यही करनी है कि जितना ज्यादा हो सके इन्हें जल्दी घर से रवानगी आप करें। मन में वो भाव न रखें, लेकिन आप इनकी बातों का दिल पर ज्यादा फर्क न पड़ने दें, वरना गड़बड़ हो जाएगी। यदि आप कोई व्यापार करना चाहते हैं तो पार्टनरशिप में शुरू कर सकते हैं। लाभ की संभावना हंड्रेड परसेंट होगी। आपके परिवार में कोई मांगलिक कार्यक्रम के योग भी निर्मित हो रहे हैं, लेकिन मुहूर्त का विशेष ध्यान रखिएगा। अपने घर में किसी धार्मिक कार्यक्रम का आयोजन कर, जैसे कि हवन कीर्तन हो गया, रुद्राभिषेक हो गया, बहुत बढ़िया है। इस समय आप शुरुआत कर सकते हैं। बाबा की कृपा आपके ऊपर जमकर बरसाने वाली है, लेकिन यह भी हो सकता है कि अचानक अपने किसी कार्य से आपको बाहर जाना पड़ जाए, तो वहां पर किसी भी तरह की गलत बात का इस्तेमाल आप ना करें जिससे कि सामने वाले का दिल दखे है। आप बाहर यात्रा पर गए हैं तो वाणी का नियंत्रण रखें। ये कई बार आपके मुंह से ऐसे शब्द निकाल जाते हैं जो आपके भविष्य के लिए भारी पड़ते हैं। वहां सावधान रहिएगा। अपने परिवार के साथ समय बिताएगा, साथ ही अपने करियर को लेकर थोड़ी चिंता आपको हो सकती है। वहां आप सटक रहे, थोड़ी सी चिंता आपके जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन ला सकती है। हमारे बुजुर्ग का कह गए हैं, चिंता चिता समान है, इसलिए कोशिश करनी है कि मानसिक तनाव से आप दूर रहे। यदि आप पार्टनरशिप में बिजनेस करते हैं या करना चाहते हैं तो सोच विचार करके करें, क्योंकि ये जो रुपए पैसे होगा, लेन देन होता है, वह सगे से सगे रिश्ते भी टूट जाते हैं। ऐसे में परिवार की मजबूत रस्सी टूट सकती है।
आपका साझेदारी आप पर आरोप भी लगा सकता, जबकि आप पूरी तरह से निर्दोष रहेंगे। तो यह सब पैसों का खेल है। पैसा किसी की भी नीयत भी खराब सकता है। इतना ध्यान रखिएगा तो बहुत ज्यादा भोला नहीं बनना है। आपके जीवन की स्थिति थोड़ी विकट हो शक्ति है, अपनी वाणी पर नियंत्रण रखिएगा। किसी भी प्रकार का वाद विवाद किसी के साथ भी ना करें, अन्यथा सम्मान की हानि उठानी पद शक्ति है। यदि हम नौकरी पैसे वाले व्यक्ति हैं तो संभल कर चलना होगा, क्योंकि आपको अपने शत्रुओं से समन्वय निर्मित हो रहा है। कोई भी मौका मिलेगा आपको निशाना दिखाने का, आप शत्रु और चूकेंगे नहीं। इसीलिए कोशिश करनी है पहनी निगाहें आप बनाकर रखें, किसी को कोई भी कभी मौका ही ना दे, अन्यथा आपको अपनी नौकरी से हाथ भी धोना पड़ सकता है। आपके जो भी ईष्ट देव है उनका ध्यान करते हुए उन्हें प्रसाद चढ़ाई और आपकी मनोकामना वह शीघ्र ही पूर्ण करेंगे। किसी पुराने रोग के चलते आपके शरीर में कल थकान और दर्द हो सकता है, जिससे आपका स्वभाव थोड़ा चिड़चिड़ा हो सकता है। जब आपका स्वभाव चिड़चिड़ा होता है तो आप अपने ऊपर ही गुस्सा करने लगता और पारिवारिक एकता को खत्म करने लगता है। आपके जो कड़वे बोल होते हैं वो आपके परिवार को विखंडित कर सकते हैं। हमारा यही आग्रह आपसे रहेगा, अगर गुस्सा ए रहा है तो एक बात ध्यान रखती है कि खुद को इस माचिस के टाइल की तरह नहीं बनाना है, जो थोड़े से घर्षण से सुलग जाती है। हमें तो खुद को उसे शांत सरोवर की तरह बनाना है, जिसमें कोई जलता हुआ अंगारा भी फेंक तो वो भी बुझ जाता है। इतना ध्यान रखिएगा, आपके परिवार के सदस्य आपसे थोड़ा रोस्ट भी हो सकते हैं। किसी बात को लेकर पारिवारिक मतभेद भी हो सकते हैं और ये मतभेद आगे बढ़ तो परिवार में शांति होगी। इसे को यहां पर एक जिम्मेदारी निभाई है और इन मतभेदों को पूरी तरह से दूर करना है। आपको हॉस्पिटल भी रहना पड़ सकता है, क्योंकि आपको चोट लगे की संभावनाएं बन रही हैं। सेहत के प्रति लापरवाही बिल्कुल भी ना करें। भोले बाबा पूजन करते रहे और वहां एकदम धीमे रफ्तार के साथ चलाएं। अगर वहां खरीदना चाहते थे तो इस दौरान ना खरीदे, क्योंकि ये शुभ समय नहीं है। यदि आप अपने वहां पर किसी यात्रा पर जान की सोच रहे हैं तो यात्रा पर अभी नहीं जाना है, क्योंकि दोस्तों आपके वहां द्वारा खतरा बन रहा है। आप चाहे तो ट्रेन के मध्य से, बस के मध्य से सफर कर सकते हैं। आपके जीवन साथी के सेहत थोड़ी खराब हो सकती है, वहां भी आपको संभालना है और अच्छे से उनका इलाज करना है, ध्यान उनका रखना है, क्योंकि दाम्पत्य जीवन में काफी अच्छी मधुरता का समावेश नजर आ रहा है। चूंकि चंद्रमा आपके मिथुन राशि पर है, ऐसे में रिश्तों में बड़ी मिठास चने वाली है, ऐसे में बहुत अच्छे नजदीकी आने वाली है, भरोसा अंडरस्टैंडिंग बढ़ाने वाली है और काफी समय से जो नजदीकियां खत्म हो गई थीं वह नजदीकी आप पुनः बने वाली है। लेकिन आपकी आदत है आप लोगों की बटन में बड़ा जल्दी ये जाते हैं। हमने बताया था कोई अतिथि घर आने वाला है, वो आपको अपनों के खिलाफ भड़काने वाला है। उनके बटन में अगर आप ए गए, आपके जीवन साथी ए गए, तो ये आपके वैवाहिक जीवन में मुसीबत एल सकता है, रस्सी तोड़ सकता है। ध्यान रखिएगा। जमीन जायदाद से संबंधित मामला जो कोर्ट कचरा में चल रहा था वो सुलझाने वाला है। यदि आप एक व्यापारी वर्ग है तो व्यापार के मामले में नए अवसरों की प्रताप आपको होगी, जिससे कि धन लाभ की पूरी संभावनाएं हैं। आपके रिश्तेदार भी आपको तानी मारेंगे, लेकिन रिश्तेदारों का कम ही तानी मारना है। यह सोचकर के आपको अपने कर्म पाठ पर लगे रहना है, क्योंकि समझदार इंसान वो नहीं होता जो ईंट का जवाब पत्थर से देता है। समझदार इंसान तो वह होता है जो उसे फेंकी हुई ईंट से अपना आशियाना बना लेता है।